नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है बिकॉज आज हम डिस्कस करने वाले हैं china और तिब्बत के बारे में। इस वीडियो के अंदर में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से china ने धीरे-धीरे तिब्बत के ऊपर पूरा कब्जा कर लिया और कैसे china को सेवेंथ सेंचुरी से नाइनटीन फिफ्टीज तक का टाइम लग गया तिब्बत की छोटी सी टेरिटरी को कब्जा करने में। और ये भी हम यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे ब्रिटिशर्स ने चाइनीज की हेल्प करी तिब्बत पर पूरा कब्जा करने के लिए, ताकि उनका भी कब्जा एक तरीके से तिब्बत पर हमेशा रहे। ये सारी चीजें आपको इस वीडियो के अंदर में पूरी तरीके से क्लियर हो जाएंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है theIAShub team की तरफ से that theIAShub team has launched its achievers batch, और इस अचीवर्स बैच के अंडर में ऑल ओवर इंडिया से 100 स्टूडेंट्स को पिक किया जाएगा एक Scholarship टेस्ट के बेसिस पर। बेसिकली ये जो पूरा बैच होगा ये MK sir and team की गाइडेंस में चलेगा, प्लस जो ये स्टूडेंट्स होंगे उनको 60% तक का Scholarship भी इस बैच के अंदर में दिया जाएगा। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो या इस बैच के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में हमने एक लिंक दे दिया है, उस लिंक पर जाकर के आप अपना फॉर्म फिल कर दीजिए, theIAShub team आपको रीच आउट कर लेगी। नाउ tibetan पूरे तिब्बत को समझने के लिए पहले हमें थोड़ा सा वक्त में पीछे चलना पड़ेगा, और पहले आप वक्त में ज्यादा पीछे नहीं, आप सेवेंथ सेंचुरी के टाइम पर जब जाओगे तो सेवेंथ सेंचुरी से पहले का जो टाइम था उस समय tibetan एम्पायर या तिब्बत कभी एग्जिस्ट नहीं करता था। बेसिकली तीन अलग-अलग प्रोविंस थे जिनका नाम सांग प्रोविंस था, आमडो प्रोविंस था और उसके साथ साथ खाम प्रोविंस था। ये तीन अलग-अलग प्रोविंस थे, लेकिन फिर बाद में सेवेंथ सेंचुरी में जब यहाँ पर यारलुंग डायनेस्टी आती है तो वो इन तीनों प्रोविंस को मिला करके पूरे tibetan, अ, एम्पायर का गठन करती है और यहीं से tibetan जो एम्पायर है वो एग्जिस्टेंस में आता है। अब इस दौरान चाइनीज डायनेस्टी भी थी, जहां चाइनीज में वहां पर उस समय पर टैंग डायनेस्टी हुआ करती थी सेवेंथ सेंचुरी के टाइम पर। टैंग डायनेस्टी भी बहुत ज्यादा स्ट्रांग थी और टांग डायनेस्टी जो है हमेशा से tibetan एम्पायर पर कब्जा करना चाहती थी और सेवन टू नाइन सेंचुरी के बीच में कई बार टैंग डायनेस्टी ने तिब्बत के ऊपर हमला भी किया था। लेकिन एक बहुत अच्छी चीज थी तिब्बत के साथ कि सेवन टू नाइन सेंचुरी के बीच में यहाँ पर बहुत बड़े-बड़े रूलर्स आए थे जो कि बहुत ज्यादा स्ट्रांग थे और जिनके अंडर में कभी भी टैंग डायनेस्टी जो है वो tibetan एम्पायर पर कब्जा नहीं कर पाती है। इन रूलर्स की बात करें तो त्रिसोंग डेटसन, गाम्पो और राल पचेन जैसे बहुत बड़े-बड़े रूलर्स जो है वो tibetan एम्पायर के को रूल किया करते थे और इनके अंडर में एडमिनिस्ट्रेशन और मिलिट्री जो है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग हुआ करती थी, खास तौर से त्रिसोंग डेटसन के टाइम पर। त्रिसोंग डेटसन इतने स्ट्रांग रूलर थे कि जब टांग डायनेस्टी ने इनके ऊपर अटैक किया था tibetan एम्पायर पे, जब ये राजा थे, तो ये अटैक बहुत ज्यादा बड़ी अमाउंट में किया था टांग डायनेस्टी ने, लेकिन त्रिसोंग डेटसन ने बहुत कम सैनिकों के साथ टांग डायनेस्टी को बुरी तरीके से हरा दिया था और कई सारी चाइनीज जो प्रोविंस थी उनके ऊपर कब्जा कर लिया था। और इसी चीज से परेशान होकर और इसी चीज से फोर्स आकर के फाइनली चाइनीज को 1821 में टिबेटन्स के साथ एक ट्रीटी साइन करनी पड़ती है जिसको आप सीनो tibetan ट्रीटी कहते हो। अब इसी सीनो tibetan ट्रीटी के थ्रू इन दोनों देशों में पीस होता है, बेसिकली पीस ट्रीटी थी। और एक बहुत मुख्य जो टर्म था इस एग्रीमेंट के अंदर में वो ये था कि दोनों देश एक दूसरे के प्रोविंसेस को या एक दूसरे की टेरिटरी पर कभी भी आने वाले समय में कब्जा नहीं करेंगे। और ये चीज सोचो चाइनीज डायनेस्टी को यानी कि टांग डायनेस्टी को साइन करवानी पड़ी tibetan एम्पायर से। अब ये इतना छोटा सा एम्पायर जिसकी इतनी छोटी सी टेरिटरी है जो कि इतनी बड़ी टैंग डायनेस्टी को घुटनों पर ला दिया और उनको इस ट्रीटी को साइन करने पर मजबूर कर दिया था। और इसी के बाद इन दोनों देशों में यानी कि तिब्बत और china में ट्रेड रिलेशंस भी सही हो जाते हैं।
अब एक चीज और ध्यान रखने वाली है, इसी पीरियड के दौरान जो सेवन टू नाइन सेंचुरी की हम बात कर रहे हैं, तो इसी दौरान जो है यहाँ पर बहुत ज्यादा buddhism का भी स्कोप आ जाता है, यानी कि buddhism बहुत ज्यादा एक्टिव हो जाता है इस पूरे तिब्बत के अंदर में। buddhism तिब्बत में कैसे आया था उसको समझो। यहाँ पर जो राजा थे उस समय पर गैम्पो, गैम्पो बेसिकली दो शादी करते हैं और उनकी जो प्रिंसेस होती हैं दोनों buddhism रिलीजन को फॉलो करने वाली प्रिंसेस होती हैं। तो प्रिंसेस जब तिब्बत के अंदर में आती हैं तो वो अपने साथ बहुत सारे tibetan स्कल्पचर्स और tibetan टेक्स्ट को लेकर के आती हैं और इन्हीं टेक्स्ट को पढ़ करके और tibetan स्कल्पचर्स को देख करके गैम्पो जो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हो जाते हैं buddhism के रिलीजन में, कल्चर में, फिलोसफी में, और इस तरीके से वो धीरे धीरे buddhism को फॉलो करने लग जाते हैं और उसके बाद पूरा तिब्बत जो है वो buddhism को फॉलो करने लग जाता है और यही buddhism आगे चल के तिब्बत का सबसे प्रमुख रिलीजन भी बन जाता है। लेकिन अब ये सारे टेक्स्ट और सब कुछ buddhism को फॉलो करके कल्चरली तो बहुत ज़्यादा ये लोग रिच हो जाते हैं, रिलीजियसली बहुत ज़्यादा रिच हो जाते हैं, लेकिन पॉलिटिकली ये काफ़ी वीक होना शुरू हो जाते हैं इसी पीरियड के बाद से। अब पॉलिटिकली जब यहाँ पर वीक होते हैं, ये धीरे धीरे बहुत ज़्यादा वीक हो जाते हैं, तो यहाँ पर पहला जो है फॉरेन आक्रमण होता है 1240 में, और 1240 में यहाँ पर मंगोल्स ने कब्जा कब्जा कर लिया पूरे तिब्बत के ऊपर, प्लस कई सारे चाइनीज प्रोविंस के ऊपर भी मंगोल्स का कब्जा हो जाता है। लेकिन एक चीज बहुत ध्यान रखने वाली है यहाँ पर कि कभी भी मंगोल्स ने पूरे तिब्बत के जो कल्चर है उसको उसके साथ छेड़छाड़ नहीं की और ना ही तिब्बत के कल्चर को चाइनीज कल्चर के साथ इंटरमिक्स किया, ना ही तिब्बत की डायनेस्टी को कभी भी सॉन्ग डायनेस्टी के साथ इंटरमिक्स किया जो कि उस समय china में थी। अब इसके पीछे का रीजन ये था कि जो इसके पूरे मंगोल्स के राजा थे चंगेज खान, उनका जो नाती था गोदान खान, जिसको की जिम्मेदारी सौंपी गई थी तिब्बत पर कब्जा करने की और तिब्बत पर देखरेख करने की, गोदान खान बेसिकली जो आता है जब तिब्बत के अंदर में, तो 1247 में बहुत बड़ी घटना होती है कि गोदान खान एक बहुत बड़े बुद्धिस्ट मॉन्क से मिलता है जिनका नाम साक्य पंडित था। साक्य पंडित से मिलने के बाद वो buddhism में काफी ज्यादा इंटरेस्टेड हो जाता है, बहुत अच्छा लगने लगता है उसको buddhism जो पूरा रिलीजन था, और उसको वो फॉलो करने लग जाता है। जिसके बाद इसीलिए उसने तिब्बत की बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट रखी और हमेशा तो तिब्बत को एक इंडिपेंडेंट स्टेट की तरह मंगोल्स ने ट्रीट किया। अब इस पूरे पीरियड में आपको पता है इसके बाद क्या होता है कि मंगोल्स के अंदर में एक सिविल वॉर चला जाता है और आपस में लोग लड़ने लगते हैं, बहुत वीक हो जाते हैं। मंगोलियन एम्पायर के ऊपर मैं एक अलग से वीडियो मैं बना दूंगा जहां पर ये सारी चीजें आपको समझा दूंगा। तो मंगोल्स जब आपस में वीक हो जाते हैं लड़ लड़ के और सिविल वॉर हो जाता है तो उनको यहाँ से जाना पड़ जाता है, और क्योंकि ये सॉन्ग डायनेस्टी और tibetan एम्पायर के जो समय थे राजा, उन्होंने मिल करके मंगोल्स को वहां से खदेड़ दिया था। अब इसके बाद एक बहुत बड़ी घटना होती है तिब्बत के हिस्ट्री में, उनको अपने सबसे बड़े लीडर मिलते हैं, यानी कि dalai lama मिलते हैं ग्यात्सो। ग्यात्सो बेसिकली फिफ्थ dalai lama थे और ये फिफ्थ dalai lama बहुत ज्यादा स्ट्रांग हुआ करते थे, ना ही सिर्फ कल्चरली स्ट्रांग थे ये, बल्कि ये पॉलिटिकली और मिलिटरीली भी बहुत ज्यादा स्ट्रांग थे। और ग्यात्सो के अंदर में ही तिब्बत जो है कई दशकों तक शांत रहा, कोई तिब्बत पर अटैक करने की हिम्मत नहीं जुटा पाया। इवन तिब्बत के सारे प्रोविंसेस जो थे, जो कि चले गए थे कई बार लड़ाइयों में, वो सारे प्रोविंस भी ग्यात्सो ने अपने अंदर में मिला लिया और तिब्बत एम्पायर को सबसे स्ट्रॉन्ग एम्पायर अपने पूरे रेन के अंडर में बनाया था। ग्यात्सो को द ग्रेट फिफ्थ भी कहा जाता है, मतलब कि द ग्रेट फिफ्थ इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये फिफ्थ dalai lama थे और ये इन्होंने इतने बड़े काम किए थे buddhism को स्थापित करने के लिए तिब्बत में, जो आज तक कोई नहीं कर पाया। इन्होंने कई सारी मोनेस्ट्रीज बनवाई तिब्बत के अंदर में और इन्हीं मोनेस्ट्रीज को देखने जो है दूर दूर से जो लोग भी buddhism को फॉलो करते थे दूर देशों से, वो भी तिब्बत के अंदर में इन मोनेस्ट्रीज को देखने आते थे। लेकिन इस पीरियड के बाद असल कहानी शुरू होती है। ग्यात्सो के बाद जो है वो तिब्बत बहुत ज़्यादा, उसको कोई अच्छा लीडर नहीं मिलता है और वो वीक हो जाता है तिब्बत बहुत ज़्यादा। 1717 के अंदर में एक बार फिर से जो है यहाँ पर मंगोल्स का अटैक हो जाता है तिब्बत के ऊपर और china के ऊपर। अब यहाँ पर china में उस समय जिंग डायनेस्टी आ गई थी, इस बात को आप बिल्कुल ध्यान में रखना। जिंग डायनेस्टी जो थी china की, ये सबसे आज तक की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट डायनेस्टी मानी जाती है और इस जिंग डायनेस्टी ने कई सारे रीजन्स पर कब्जा किया था और कई फ्रंट्स पर लड़ाई लड़ी थी। तो जिंग डायनेस्टी और उस समय के tibetan एम्पायर ने मिल करके इन मंगोल्स से फिर से एक बार लड़ाई की 1717 में। ये लड़ाई तीन साल चली, 1717 से 1720 तक, और फाइनली इसमें मंगोल्स हार जाते हैं। मंगोल्स इसमें हार तो जाते हैं, लेकिन एक चीज जो की थी वो जिंग डायनेस्टी ने एक चालाकी की यहाँ पर, और उस चालाकी के थ्रू क्या किया कि इसकी तिब्बत वालों की हेल्प तो करी, लेकिन तिब्बत की जो प्रोविंसेस थे बाहर वाले आमडो और खाम, उन पर कब्जा करके उनको चाइनीज टेरिटरी के अंदर में मिला लिया, यानी कि जिंग डायनेस्टी के अंदर में मिला लिया और तिब्बत को अलग कर दिया। अब यहां से तिब्बत और china के बीच में एनिमिटी शुरू होती है। तिब्बतन्स अभी भी आमडो और खाम को अपना प्रोविंस मानते हैं और उसको पाने की पूरी कोशिश करते हैं और खुद को वो अभी भी इंडिपेंडेंट स्टेट की तरह मानते हैं। अब आपको पता है कि 1720 की ये सब बात हो रही है जब हम ये पूरी प्रोविंस की बात कर रहे हैं आमडो और खाम की। अब इसी दौरान जिंग डायनेस्टी ने क्या किया कि इस दोनों प्रोविंस को जब अपने अंदर मिला लिया तो इन्हीं दोनों प्रोविंस को मिला करके उसका नाम जिंग हाई प्रोविंस रख दिया, जो कि आज की डेट में भी एग्जिस्ट करता है। और इसी जिंग हाई प्रोविंस जो है वो चला गया पूरा china के अंदर में। अब यहाँ से तिब्बत और china की जो एनिमिटी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, आपको पता है, और ये पीरियड है 1720 का। अब इसके बाद का जो 1900 का पूरा पीरियड आता है, आपको पता है कि तब जो है ब्रिटिशर्स एक बहुत बड़े प्लेयर बन चुके थे, इंडिया पर पूरा कब्जा कर ही चुके थे, धीरे धीरे आगे बढ़ रहे थे और नेक्स्ट जो उनके लाइन में था वो तिब्बत था। तिब्बत बेसिकली एक बफर स्टेट की तरह था। 1900 में आपको पता है कि एशिया में रशिया जो है वो भी बहुत बड़ा एम्पायर बन चुका था, द रशियन एम्पायर, और द रशियन एम्पायर के अंडर में ये सारे जो सेंट्रल एशिया की कंट्रीज थी वो भी उनके कब्जे में आ चुकी थी और धीरे धीरे वो आगे बढ़ रहे थे। तो तिब्बत एक बफर स्टेट की तरह था रशियन एम्पायर और ब्रिटिश एम्पायर के बीच में, तो इसलिए ब्रिटिश एम्पायर काफी ज्यादा जो थे वो इंटरेस्टेड थे तिब्बत के अंदर में, और फाइनली उन्होंने तिब्बत को कब्जा करने के लिए 1904 में तिब्बत के अंदर अपनी फोर्सेस घुसा दी और तिब्बत के अंदर में अपनी फोर्सेस घुसा करके वहां पर पूरे लहासा जो था तिब्बत का कैपिटल, उस पर कब्जा कर लिया और एक लहासा कन्वेंशन साइन करवाया तिब्बत की सरकार से, यानी कि tibetan एम्पायर से। और इस लहासा कन्वेंशन के अंदर में उनकी दो टर्म्स थी। पहली टर्म ये थी कि दोनों देश आपस में ट्रेड कर पाएंगे, ओपन ट्रेड पॉलिसी होगी। और दूसरा टर्म ये था कि तिब्बत जो है वो हमेशा साल में एक बार टैक्स पे करेगा ब्रिटिशर्स को, जिसके तहत ब्रिटिशर्स इन तिब्बतन्स को उनका ऑटोनॉमस रीजन या ऑटोनॉमस राइट्स देंगे, जिसके थ्रू उनके रूलर जो है, जिसके थ्रू उनके जो dalai lama है वो तिब्बत के ऊपर जैसे रूल अभी कर रहे हैं वैसे कर लेंगे, बस ब्रिटिश अम्ब्रेला के अंदर में करेंगे। ऐसा इस लहासा कन्वेंशन में टर्म्स थे।
लेकिन इसके बाद चाइनीज जो डायनेस्टी थी यानी कि जिंग डायनेस्टी, वो काफ़ी परेशान हो जाती है जब ब्रिटिशर्स यहाँ पर कब्जा कर लेते हैं। तो उन्होंने ब्रिटिशर्स से बात करने की कोशिश करी और उन्होंने टर्म ये रखा कि आपको जितना पैसा वो तिबेटन्स देंगे उससे ज़्यादा पैसा हम दे रहे हैं, तो वो ऑटोनॉमस रीजन का जो आप उनको राइट्स दे रहे हो वो हमें दे दो ताकि हम तिब्बत को हम चलाएं, आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपको साल में जितना वो दे रहे हैं उससे ज़्यादा हम दे देंगे। तो इसके बाद ब्रिटिशर जो है वो तो पैसे के भूखे थे ही, तो 1906 में उन्होंने china के साथ ट्रीटी साइन कर ली और दोनों देशों ने मिलकर के तिब्बत तिब्बत देश का जो है फ्यूचर लिख दिया और उस देश का कोई उसमें इन्वॉल्वमेंट भी नहीं था। तो बेसिकली एक तरीके से ब्रिटिशर्स ने तिब्बत को बेच दिया चाइनीज़ के हाथों और china ने तिब्बत को खरीदा और वो साल में टैक्स पे करने लगे ब्रिटिशर्स को। लेकिन उसके बाद बहुत बड़ी घटना होती है china के अंदर में और china के अंदर जिंग हाई रिवॉल्यूशन शुरू हो जाता है। इस रिवॉल्यूशन के बारे में आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा, नहीं सुना है तो जा करके इस बारे में पढ़िएगा, जिंगहाई रिवॉल्यूशन ऑफ china के बारे में। यहीं से जो पूरी कम्युनिस्ट गवर्नमेंट आज आप china के अंदर में देखते हो वो इसी रिवॉल्यूशन से कई सारे बड़े बड़े कम्युनिस्ट नेता खड़े हुए थे। तो इस रिवॉल्यूशन के बाद क्या होता है कि जिंग डायनेस्टी का फॉल हो जाता है पूरा। ये 1910-1911 की बात चल रही है। अब इसी पीरियड के दौरान जो है जिंगहाई रिवॉल्यूशन के दौरान जो पूरी जिंग डायनेस्टी थी वो बहुत ज़्यादा वीक हो जाती है और यही एक मौका मिलता है तिबेटन्स को, एक मौके की तरह दिखता है। और इसीलिए उन्होंने क्या किया, इसी पीरियड के दौरान जब जिंगहाई रिवॉल्यूशन चल रहा था और जिंग डायनेस्टी उसी को दबाने में पूरा बिजी थी, तो उन्होंने लहासा से जो भी चाइनीज ट्रूप्स थी उनको वहां से भगा दिया और पूरे तिब्बत को एक इंडिपेंडेंट स्टेट घोषित कर दिया उस समय के जो dalai lama थे उन्होंने। अब ये बात ना ब्रिटिशर्स को पसंद आई ना चाइनीज को पसंद आई। ब्रिटिशर्स को इसलिए पसंद नहीं आई क्योंकि वो कभी नहीं चाहते थे कि तिब्बत एक इंडिपेंडेंट स्टेट बने, क्योंकि वो छोटा स्टेट था और उसके ऊपर कभी भी रशिया जो है वो कब्जा कर सकता था और अगर तिब्बत पर कब्जा कर लेता तो नेक्स्ट रशिया का टारगेट सीधा इंडिया ही होता, कि बीच में और कुछ नहीं था। तो इसीलिए यहाँ पर ब्रिटिशर्स ने बैठ करके बीच में एक बार मीडिएशन करवाने की कोशिश करी 1914 में, और यहाँ पर ब्रिटिशर्स ने शिमला एग्रीमेंट साइन करवाने की कोशिश करी चाइनीज गवर्नमेंट के साथ और tibetan एम्पायर के साथ। लेकिन चाइनीज ने ये शिमला एग्रीमेंट पर साइन नहीं किया क्योंकि वो ऑटोनॉमस रीजन की तरह ट्रीट ही नहीं करना चाहते थे तिब्बत को। वो तिब्बत को पूरी चाइनीज डायनेस्टी के अंदर में मिलाना चाहते थे, यानी कि china के टेरिटरी की तरह ट्रीट करना चाहते थे। और ब्रिटिशर्स ये कह रहे थे कि पूरे तिब्बत को ऑटोनॉमी दे दो और उनको ऑटोनॉमस रीजन की तरह ट्रीट करो, वो फिर भी तुम्हारा हिस्सा रहेंगे लेकिन वो उनकी ऑटोनॉमी हमेशा बरकरार रहनी चाहिए। अब इसी चीज़ पर मदरसा नहीं हो पाई और china जो है वो वापस चला जाता है शिमला से और शिमला एग्रीमेंट साइन नहीं होता है। लेकिन ब्रिटिशर्स और तिबेटन्स ये दोनों शिमला एग्रीमेंट पर साइन कर देते हैं और यहीं से तिब्बत से बहुत बड़ी गलती हो जाती है, क्योंकि शिमला एग्रीमेंट का एक सबसे बड़ा टर्म ये था कि ऑटोनॉमी तो है पूरे तिब्बत के पास और वहाँ के जो dalai lama है वो रूल भी करेंगे तिब्बत के अंदर में, लेकिन तिब्बत जो है वो चाइनीज एम्पायर के अंदर में आएगा हमेशा, यानी कि चाइनीज अम्ब्रेला के अंदर में एक ऑटोनॉमस प्रोविंस की तरह तिब्बत वर्क करेगा। और तभी से ये चाइनीज जो है हमेशा तिब्बत को अपना हिस्सा मानने लगे इसी शिमला एग्रीमेंट के बाद से। अभी तक क्या था ना कि अपनी ऑटोनॉमी के अंदर में बहुत खुश था तिब्बत और 30-40 साल तक खुश रहता भी है, बहुत खुशी से तब तिब्बत में चल रहा था, क्योंकि वहाँ के जो dalai lama थे वो पूरी तरीके से कल्चरली रिच बना चुके थे तिब्बत को, पूजा पाठ और ये सब चीज़ें तिब्बत के अंदर में चलती थी, लेकिन इन्होंने अपनी मिलिट्री पर बहुत ज़्यादा फोकस नहीं किया। और उसके बाद एक और घटना होती है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट घटना है पूरे दुनिया के लिए, 1949 में china जो है वो आज़ाद हो जाता है। अब जैसे ही china आज़ाद होता है, यहाँ पर माओ ज़ेडोंग का रूल हो जाता है। माओ ज़ेडोंग यहाँ के प्रेसिडेंट बन जाते हैं और माओ ज़ेडोंग बहुत ही क्रूर कम्युनिस्ट लीडर थे और माओ ज़ेडोंग बहुत एग्रेसिव भी थे उन सारी टेरिटरीज को लेकर के जिसको वो china में मिलाना चाहते थे। वो हमेशा अपनी स्पीचेस में कभी मंचूरिया की बात करते थे, कभी tibet की बात करते थे कि तिब्बत जो है वो बहुत अभिन्न भंग, अभिन्न जो तिब्बत जो है बहुत अभिन्न अंग है china का और कोई ऑटोनॉमी नहीं देनी चाहिए तिब्बत को, उसको पूरी तरीके से चाइनीज स्टेट की तरह ट्रीट करना चाहिए। ये सारी बातें माओ ज़ेडोंग की जो थी उससे तिब्बत के जो राजा थे यानी कि जो dalai lama थे वो बहुत नाराज हो जाते हैं और वहां पर बहुत तनावपूर्ण माहौल हो जाते हैं तिब्बत और china के बीच में। अब इसी माहौल के बाद, क्योंकि दुनिया अभी सेकेंड वर्ल्ड वॉर से बाहर निकली थी और सारे देश एक और लड़ाई नहीं चाहते थे, तो इसीलिए इंडिया ने इसमें बहुत बड़ी बड़ा रोल अदा किया था। इंडिया ने तिब्बत के लीडर्स और उसके साथ साथ चाइनीज के लीडर्स को बुला करके एक मीटिंग करवाई थी न्यू दिल्ली के अंदर में, जहां पर ब्रिटिशर्स भी मौजूद थे। और इस मीटिंग में इन्होंने एक बीच का रास्ता निकालने की कोशिश की थी और तिब्बत के ऑफिशियल जो थे वो तैयार भी थे इस पर कि हम ऑटोनॉमस, बस हमें ऑटोनॉमी मिली रहे, हम ऑटोनॉमस रीजन की तरह वर्क करने को तैयार हैं चाइनीज एम्पायर के अंदर में, यानी कि चाइनीज गवर्नमेंट के अंदर में, और china जो भी चाहती है उसके बदले में हमसे टैक्स वैक्स ले सकती है। और china भी तैयार था इस एग्रीमेंट पर साइन करने के लिए, लेकिन उस समय जो dalai lama बैठे हुए थे ल्हासा के अंदर में, वो इस पर राजी नहीं होते हैं और वो चाहते हैं कि इंडिपेंडेंट स्टेट ही तिब्बत को घोषित किया जाए और एक अलग कंट्री बनाई जाए और उसको रिकॉग्नाइज भी किया जाए। और इसीलिए न्यू दिल्ली वाले कन्वेंशन पर साइन नहीं हो पाता है। और इसके बाद माओ ज़ेडोंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब इम्पेशेंट हो जाते हैं और 1950s के अक्टूबर के दौरान उन्होंने, आप सबको पता है कि तिब्बत पर अटैक कर दिया अपनी पूरी ट्रूप्स के साथ, और ये पूरी चाइनीज ट्रूप्स तिब्बत में अंदर घुस जाती हैं और पूरे तिब्बत पर अपना कब्जा कर लेती हैं। और इस तरीके से माओ ज़ेडोंग के अंदर में तिब्बत जो है वो china का हिस्सा बन जाता है और आज तक तिब्बत जो है अपनी ऑटोनॉमी के लिए भीख मांगता है। तो आज की कहानी में इतना ही। आज I hope this video helps. Thank you and have a nice day.